नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के कर्क राशि के दैनिक राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 20 फरवरी 2021 शनिवार का दिन है और माघ मास शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है। नक्षत्र है रोहिणी और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के बयालीस मिनट से लेकर बारह बज के सैंतालीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह छह बजकर बीस मिनट पे और चंद्रमा वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं। आज का जो अशुभ समय होगा वह शाम पाँच बजकर दस मिनट से लेकर शाम छः बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कर्क राशि के दैनिक राशिफल की और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कर्क राशि वाले जातकों, आज के दिन थोड़ा सा भारी है, इसलिए आज आपको संभल के चलने की भी आवश्यकता होगी। हालांकि आज आपके घर परिवार की बात करें तो घर परिवार में स्थितियां ठीक है, कोई ज़्यादा खास दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी किसी सदस्य के साथ कहा सुनी या आपस में नोक झोंक दिखाई दे रहा है, इसलिए अपने वाणी पर कंट्रोल बनाए रखें। कर्क राशि के जातकों, किसी के साथ आप आज लड़ाई झगड़ा विवाद ना करें, वरना आपके धन भी खर्च हो सकते हैं और कोर्ट कचहरी का मामला तक की स्थिति कहीं ना पहुंच जाए। और अगर पहले से अगर है कोर्ट कचहरी में मामला तो समझाओ, समस्याओं को सुलझाने की कोशिश करिए। बात इतनी ज़्यादा भी ना बढ़े कि आपको परेशानियों का सामना करना पड़े कर्क राशि के जातकों। वैसे घर परिवार में जो आपके सिंगल जातक है, आपके घर में जिनका विवाह नहीं हुआ, उनके रिश्ते तय हो सकते हैं, उनके रिश्ते यानी कि तय होने के योग बनते हुए नजर आएंगे। और यहाँ पर स्टूडेंट की बात करें तो देखिए, अगर आपने कुछ सोच रखा है आगे की और भविष्य में बेहतर मास्टर डिग्री, डिग्री लेने के लिए, तो देखिए मन चाहे रिजल्ट अगर आपको प्राप्त करना है तो आपको मेहनत करना पड़ेगा और अपनी एकाग्रता पूरी तरह से पढ़ाई पे फोकस बनाए रखने की आवश्यकता होगी कर्क राशि के जातकों। जो भी आप पढ़ेंगे वो याद भी रहेगा, अगर याद नहीं रहता तो गायत्री मंत्र का जाप किया करें। अगर हम बात करें यहाँ पर आपकी लव लाइफ की, तो लव लाइफ में स्थितियाँ ठीक है, कोई खास दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी आपको पूरी तरह से अपने लव पार्टनर की तरफ यानी कि ईमानदारी बरतनी होगी, उनसे झूठ नहीं बोलना होगा। किसी भी तरह का अगर आप झूठ बोलते हैं तो दिक्कतें ज़रूर पैदा हो सकती है। कर्क राशि के जातकों बात करें आपके स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में थोड़ी सी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य में गिरावट देखने को मिल सकता है। आज आपको बुखार या सर्दी जुकाम की समस्याएं परेशान कर सकती हैं। खांसी, जुकाम और गले में खराश या गले में परेशानी देखने को मिल सकती है। वाहन संबंधी चलाते हैं तो चोट चपेट लगने की संभावनाएं भी बन रही है कर्क राशि के जातकों, इसलिए सावधानी पूर्वक चलें, क्योंकि अगर आप सावधानी पूर्वक चलते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ होगा।
आपके दाम्पत्य जीवन में सुधार है, दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ हैं, दाम्पत्य जीवन में जो बहुत पहले परेशानी थी उसमें सुधार देखने को मिलेगा। लेकिन फिर भी किसी बात को लेकर तकरार न हो जाए शाम तक में या आपस में मनमुटाव किसी बात को लेकर, तो आपको समझने की आवश्यकता भी होगी। अपने रिश्ते को यानी बेहतर रखने के लिए आपको कुछ ना कुछ उनको उपहार के रूप में देना चाहिए अपने जीवन साथी को आज के दिन। तो कर्क राशि के जातकों, ताकि बेहतर रहे आपके रिश्ते। घरेलू जीवन में कुछ नयापन देखने को मिल सकता है, कुछ नए चीज़ों की खरीदारी भी करेंगे तो आज खर्च भी बढ़ सकता है कर्क राशि के जातकों के लिए। तो इसलिए आज आपके पैसे तो आएंगे लेकिन आपके खर्चे भी बने रहेंगे। किसी पर भी आज आप आंख बंद कर भरोसा ना करें, भरोसा करने से पहले आपको दो बार जरूर सोच लेना है कर्क राशि के जातकों। यहाँ पर बात करें आपके करियर की, जो यानी कि जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, उनके नौकरी में आज बदलाव के योग बने हुए हैं। नौकरी में कुछ नयापन देखने को मिल सकता है। आज आप दूर की यात्राएं कर सकते हैं। यात्राओं में अपने सामान की सुरक्षा भी करनी पड़ेगी, वरना कहीं ना कहीं चोरी चपेट होने की भी संभावनाएं बन रही है। कर्क राशि के जातकों, करियर में आज आपके ट्रांसफ़र के साथ साथ आज आपके जो पहले से कुछ इम्पोर्टेंट काम थे उसमें और बढ़ोतरी देखने को मिलेंगी। काम का बोझ रहेगा जिसके कारण आज थकान महसूस करेंगे, इसलिए स्वास्थ्य का बेहद रूप से ध्यान रखें। बिजनेसमैन की बात करें तो आज के दिन कर्क राशि के जातकों, आज यहाँ आपको लाभ हो सकता है, क्योंकि पैसा बढ़ाने के लिए कुछ नए इन्वेस्ट आप यानी कि कर सकते हैं और ऐसे लोगों से आप दूर रहें जो कम समय में ज़्यादा पैसा कमाने की राय देते हैं, इन लोगों से आप दूरी बनाए रखें। साथ ही साथ लॉटरी सट्टा वगैरह से आज आपको दूर रहना होगा। पिता का साथ मिलने से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। कर्क राशि के जातकों, आज के दिन संपत्ति प्रॉपर्टी का फायदा होता हुआ नजर आएगा। वैसे तो सुख साधन और मनोरंजन के नाम पर आप खर्च कर सकते हैं, लेकिन कहीं भी किसी को उधार देने लेने से बचना होगा। किसी पर भरोसा ना करें आज के दिन। अगर आप साझेदारी में व्यवसाय करते हैं तो कर्क राशि के जातकों, आज आपको पारदर्शिता बरकरार रखनी है, एक दूसरे के प्रति भरोसा बनाए रखनी है। और कुछ समस्याओं का सामना जैसे कि आज आपको स्वास्थ्य में करनी पड़ सकती है, पेट की समस्याएं परेशान कर सकती है, गैस, बदहजमी जैसी चीज़ें परेशान कर सकती हैं। तो ऐसे में अपने स्वास्थ्य का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होगा, क्योंकि आज के दिन थोड़ा सा भारी है, क्योंकि आज बड़ा संकट है। तो चोट चपेट लगने की भी संभावनाएं बन रही है कर्क राशि के जातकों के लिए। तो यहाँ पर आपको सावधानी के साथ चलने की आवश्यकता है, बाहर के खान पीन से बचना चाहिए। तो थोड़ा सा यहाँ पर आज के दिन कष्ट है। आपके परिवार की बात करें और ज़्यादा तो मानसिक तौर पर मजबूत करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि यहाँ पर कुछ बड़े और ज़रूरी काम की के लिए जाना पड़ सकता है। तो हर काम को जिम्मेदारी को बेहतर तरीके से करने की कोशिश करेंगे तो कर्क राशि के जातकों स्थितियाँ काफ़ी अच्छी रहने वाली है। कर्क राशि के जातकों अपने कॉन्फिडेंस को बरकरार रखें। और अगर आपके हम रिश्तों की और ज़्यादा बात करें तो देखिए रिश्तों में खटास ना होने पाए, इसलिए हर ज़रूरत को ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। संतान अगर आपके बराबरी के हैं तो आपके कार्यों में सहयोग दे सकते हैं और उनके कार्यों से सहयोग देने से आज आपको धन का लाभ भी होता हुआ नजर आएगा।
आज आपके दूसरी कंपनी से जो आपने पहले से ट्राई अप्लाई किया था नौकरी के लिए, इंतज़ार करना पड़ सकता है। और नए सिरे से जो कर्क राशि के जातक नई नौकरी का इंतज़ार कर रहे हैं, उनके लिए थोड़ा सा धैर्य बना के रहने, चलने की आवश्यकता होगी। सरकारी क्षेत्र से अगर आप जुड़े हुए हैं तो कर्क राशि के जातकों लाभ के योग बने हुए हैं और कोई हो सकता है बेहद यानी अच्छी शुभ समाचार भी प्राप्त हो जाए, लेकिन फिर भी धैर्य बना के चलें, किसी काम में जल्दबाजी ना करें। आज राजनीतिक क्षेत्र में है तो राजनीतिक क्षेत्र में आज आपका दबदबा कायम हो सकता है, मान प्रतिष्ठा, मान सम्मान, बड़े लोगों से मुलाकातें हो सकती है। तो कर्क राशि के जातकों आज आपको कैरियर में, आज आपको बिजनेस व्यापार में हालांकि ठीक है, लेकिन कैरियर में सावधानी पूर्वक चलनी है, स्वास्थ्य का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। साथ ही साथ घर परिवार में किसी के साथ नोकझोंक न हो, ये ध्यान रखना होगा। और आज पुराने मित्रों के साथ मुलाकातें हो सकती हैं, उनके साथ कुछ इंपॉर्टेंट बातें शेयर कर सकते हैं। तो कुल मिला के दिन काफ़ी यानी ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी मिला जुला रहेगा। हालांकि आज आपके घुटनों में दर्द हो सकता है, सर में भी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। छोटी यात्राओं के योग के कारण आज आप कुछ यानी महत्वपूर्ण कार्य भी कर सकते हैं और आज आपके छोटे भाई बहनों का सपोर्ट भी मिल सकता है। साथ ही साथ आज आप अपने बिजनेस व्यापार में एक नई प्लानिंग के साथ उतरने की सोच रहे हैं, थोड़ा सा धैर्य बना के चले, एक्सपर्ट से सलाह लें, बड़े बुजुर्गों से सलाह लेकर ही कर्क राशि के जातकों करें। कोई भी काम करते हैं तो एक्सपर्ट से या बड़े बुजुर्ग से सलाह लेकर ही काम किया करें। कर्क राशि के जातकों आज आपका शुभ रंग रहेगा हरा, भाग्य साथ निभा रहा है आपका तकरीबन 69%। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।